Hello friends, welcome to JANI TALKS. तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एचपी जी के हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स और दोस्तों थोड़े से रीजनिंग और हिंदी के प्रश्न जो हैं वो इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो जो है वो काफ़ी शानदार होने वाली है। इसमें हम दोस्तों 50 के करीब क्वेश्चन जो हैं वो डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो में बने रहिए अंत तक। और hp secretariat clerk exam के लिए दोस्तों ये जो हमारी क्लास है वो 21 क्लास है, सॉरी 21 नहीं, ये जो क्लास है हमारी ये 35 क्लास है। अगर इससे पहले की 34 क्लासेज आपने नहीं देखी हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं और अपनी तैयारी को बूस्टअप कर सकते हैं। बाकी अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ पाना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन 121 से दोस्तों एचपी जीके से है। क्वेश्चन है, Uma Kumari won the Parshuram award in which year. तो उमा कुमारी ने किस वर्ष परशुराम पुरस्कार जीता था? दोस्तों जो उमा कुमारी थी इन्होंने परशुराम पुरस्कार जीता था उन्नीस सौ सतानवे में, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा 1997। और जो उमा कुमारी थी ये स्कीइंग की प्लेयर थी, स्कीइंग नाम की प्रतियोगिता होती है उसकी यह प्लेयर थी और उन्नीस सौ सतानवे में दोस्तों इनको पुरस्कार मिला था। और बात करें परशुराम अवार्ड की, तो पहली बार हिमाचल प्रदेश में परशुराम अवार्ड दिया गया था 1987 में दोस्तों, और हिमाचल प्रदेश का सर्वश्रेष्ठ खेल का पुरस्कार है। और उसमें दोस्तों जो सुमन रावत है उसको ये पुरस्कार दिया गया था। और जो बात करें 1991 में, तो एक और थी जो कुमारी कमलेश थी, उन्हें यह पुरस्कार दिया गया था 1991 में। और जो उमा कुमारी है इन्हें 1997 में दिया गया था। सुमन रावत और जो कुमारी कमलेश है दोस्तों वो एथलेटिक्स हैं, और जो सुमन रावत है वो मंडी जिले से बिलोंग करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which personality of HP is well known for the successful execution of the Chipko movement in the remote areas of district Chamba. आपसे पूछा है चंबा जिले के सुदूर क्षेत्रों में चिपको आंदोलन के सफलतापूर्वक क्रियान्वयन के लिए हिमाचल प्रदेश का कौन सा व्यक्तित्व सुप्रसिद्ध है? तो ये है दोस्तों कुलभूषण उपमन्यु, तो ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा, कुलभूषण उपमन्यु। अब बात करें दोस्तों चिपको आंदोलन की, तो चिपको आंदोलन कब शुरू हुआ था? ये हुआ था 1973 में, और कहाँ हुआ था? तो उत्तराखंड का जो डिस्ट्रिक्ट है चमोली, चमोली के रैणी गांव में दोस्तों यह जो आंदोलन था ये शुरू हुआ था। वहाँ के ठेकेदारों ने वहाँ की जो स्थानीय गांव था वहाँ की लकड़ी काट कर ले, लेके जा रहे थे, लेकिन वहाँ की जो महिलाएं थी और दोस्तों वहाँ के जो लोग थे उन्होंने इस मूवमेंट में काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, यानी कि पेड़ों से चिपकर दोस्तों पेड़ों को कटने नहीं दिया था। और उसमें दोस्तों जो मुख्य जो पर्सनैलिटी थी, जो महिलाओं की बात करें तो उसमें गौरा देवी और बाकी सुंदरलाल बहुगुणा और चंडी भट्ट, जो चंदी चंडी प्रसाद भट्ट जो थे, ये तीन इनका मुख्य नाम आता है जो चिपको आंदोलन है। नेक्स्ट है, Gayatri temple is located at which place in HP. तो आपको बताना है गायत्री मंदिर कहाँ है। तो गायत्री मंदिर है रेणुका में, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। सिरमौर के दोस्तों रेणुका में है गायत्री मंदिर। और बा, बात करें सिरमौर जिले की अन्य मंदिरों की, तो अन्य जो प्रसिद्ध मंदिर है सिरमौर में दोस्तों एक है कटासन मंदिर, कटासन देवी का मंदिर, और एक जो है एक अन्य जो मंदिर आता है वो आता है आपका त्रिलोकपुर में, जो बाला सुंदरी का मंदिर है वो प्रसिद्ध मंदिर है। और एक है जगन्नाथ का मंदिर, वहाँ पर बावन द्वादशी का मेला भी लगता है। नेक्स्ट है, Buffalo fair is celebrated at which place in HP. और दोस्तों ये जो गायत्री टेम्पल है इसका जो निर्माण था वो करवाया गया था प्रायानंद जो ब्रह्मचारी थे उनके द्वारा इसका निर्माण जो था वो करवाया गया था। नेक्स्ट है भैंस मेला हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर लगता है? तो ये जो मेला है दोस्तों ये कुफरी और मशोबरा में मनाया जाता है। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, शिमला के कुफरी मशोबरा में ये मेला मनाया जाता है, यानी कि जो भैंसों का मेला है वो लगता है। तो ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। जो हलोग है दोस्तों यहाँ पर पत्थर का खेल, पत्थर खेल जो दिवाली होती है उसके दूसरे दिन पत्थर का खेल जो है ये हलोग में लगता है, यानी कि इसका आयोजन जो होता है वो हलोग में होता है। नेक्स्ट है Khairat is a folk dance of which district of HP. तो आपको बताना है खैरात हिमाचल प्रदेश के किस जिले का लोक नृत्य है। तो खैरात जो है ये है दोस्तों, खैरात और उजगजामा आपने सुना होगा, तो ये कुल्लू जिले के फोल्क डांसेज हैं। ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, कुल्लू। नेक्स्ट क्वेश्चन है Roerich art gallery is located at which place in HP. तो रोरिक आर्ट गैलरी कहाँ है? तो ये है दोस्तों कुल्लू के नगर में। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, नगर। और जो शोभा सिंह आर्ट गैलरी है वो है दोस्तों अंद्रेटा में। ऑप्शन उसका ए सही हो जाएगा। अगर यहाँ पर पूछा होता शोभा सिंह आर्ट गैलरी कहाँ है तो अंद्रेटा सही आंसर है। और यहाँ पर पूछा है रोरिक आर्ट गैलरी कहाँ है तो वह है दोस्तों नगर में। नेक्स्ट है which is the executive agency of Dhaula Siddha hydro electric power project. तो दोस्तों धौला सिद्धा जो जल विद्युत परियोजना है इसकी जो एग्जीक्यूटिंग एजेंसी है वो है S J B N L. Option A सही हो जाएगा, S J B N L. और कहाँ है ये प्रोजेक्ट? तो ये है हमीरपुर में। नेक्स्ट है government sheep breeding farm is are located at which place in HP. तो आपको बताना है जो सरकारी भेड़ प्रजनन केंद्र है हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर स्थित है। तो दोस्तों शिमला के ज्योरी में यह स्थित है, चंबा के सरोल में भी है और हमीरपुर के ताल में भी है। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ऑल ऑफ these इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है Kunihar Prajamandal was organised in which year. Kunihar जो प्रजामंडल था आपको बताना है इसकी स्थापना कब हुई थी। तो ये हुई थी दोस्तों 1939 में। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, 1939 में। और बात करें प्रजामंडल की दोस्तों तो हिमाचल प्रदेश में सबसे पहले जो प्रजामंडल का गठन हुआ था वो हुआ था सिरमौर रियासत में। कब हुआ था? 1934 में। और कुनिहार प्रजामंडल का हुआ था दोस्तों उन्नीस सौ उनतालीस में। नेक्स्ट है the famous Mandi conspiracy took place in which year. आपको बताना है प्रसिद्ध मंडी षड्यंत्र किस वर्ष हुआ था। ये हुआ था 1914-15 में। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। और बात करें मंडी षड्यंत्र की दोस्तों, ये जो गदर पार्टी थी उससे प्रेरित था। जो इसमें जो लोग थे दोस्तों गदर पार्टी के, वो लोग मंडी डिस्ट्रिक्ट में आए थे और जो रानी खैरागढ़ी थी और जो मियाँ जवाहर सिंह थे वो काफ़ी प्रभावित हुए थे इन लोगों से दोस्तों। और मंडी षड्यंत्र को जो अंजाम दिया था वो इन्हीं के द्वारा दिया गया था। और भाई हिरदाराम जो थे वो भी इसके प्रसिद्ध सदस्य थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Ramgarh fort is located at which place in HP. तो रामगढ़ किला जो है वो कहाँ है? तो यह है दोस्तों नालागढ़ में। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, नालागढ़। और जो राजगढ़ है दोस्तों इसके पीच वैली के नाम से भी जाना जाता है। और परागपुर जो है दोस्तों यह हेरिटेज विलेज है, हिमाचल प्रदेश का पहला हेरिटेज विलेज है, विलेज है। 1997 में स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा दोस्तों इसे हेरिटेज विलेज घोषित किया गया था। नेक्स्ट है, who was the first Mughal ruler to plan the conquest of Kangra. तो आपको बताना है प्रथम मुगल शासक कौन था जिसने कांगड़ा को जीतने की योजना बनाई थी। तो कांगड़ा को जीतने की योजना बनाई गई थी दोस्तों अकबर के द्वारा। ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। अकबर ने दोस्तों कांगड़ा के क्षेत्र को तो जीत लिया था, लेकिन वो कांगड़ा के किले को जीत नहीं पाया था और बाद में दोस्तों जहांगीर के द्वारा कांगड़ा किले को जीता गया था। और अकबर जो था दोस्तों इसने कांगड़ा के राजा जयचंद को बंदी बनाया था और जयचंद का जो पुत्र था विधिचंद उसने अकबर के खिलाफ विद्रोह कर दिया था। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इससे बन जाता है। नेक्स्ट है, Chandratal lake is located in which district of HP. तो काफ़ी इजी प्रश्न है, चंद्रताल झील कहाँ है दोस्तों? चंद्रताल और सूर्यताल तो ये है लाहौल स्पीति में। नीलकंठ जो है वो भी लाहौल स्पीति में है। इनामसो जो है वो भी लाहौल स्पीति में है। नेक्स्ट है, which is the eastern most river in HP. तो हिमाचल प्रदेश की सबसे पूर्वी नदी कौन है? तो ये है यमुना। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। यमुना जो है दोस्तों सबसे पूर्वी नदी है, ये बहती है साउथर्न डिस्ट्रिक्ट जो है हमारा दोस्तों सिरमौर में, उसमें बहती है। और जो यमुना है इसका जो प्राचीन नाम है वो है कालिंदी। नेक्स्ट है, which district of HP has lowest population density. तो सबसे कम जो जनसंख्या घनत्व है वो है लाहौल स्पीति का। कितना है दोस्तों? दो व्यक्ति पर किलोमीटर जो है वो लाहौल स्पीति का जनसंख्या घनत्व है। और सबसे ज़्यादा किसका है? तो वो है दोस्तों हमीरपुर का। कितना है? 405 या 406 व्यक्ति पर किलोमीटर हमीरपुर का जनसंख्या घनत्व है। नेक्स्ट है, Satpura tiger reserve which has recently been added to the tentative list of UNESCO world heritage site located in which Indian state. तो कहाँ है दोस्तों सतपुड़ा टाइगर रिजर्व? ये है मध्य प्रदेश में। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, मध्य प्रदेश। नेक्स्ट है, आई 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 I T रोपड़ का नया मोबाइल क्रीमेशन सिस्टम किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो ये करता है दोस्तों बिग स्टोव। तो करंट अफेयर के क्वेश्चन थे उसमें आए हुए, तो बिग स्टोव इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी कि बत्ती स्टोव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Yazidi which was the news in recently is a minority religious group predominantly found in which country. तो दोस्तों कहाँ पाया गया ये ग्रुप जो यजीदी है, ये पाया गया था दोस्तों इराक में। तो ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, जो हाल ही में न्यूज़ में था। नेक्स्ट है, अब जो नंबर सीरीज का क्वेश्चन है यानी कि मिसिंग टर्म आपने इसमें फाइंड आउट करनी है, तो टर्म आपके सामने दी हुई है। तो दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन ए जो है वो इसका सही हो जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले इसके स्थान पर ए आएगा, उसके बाद यहाँ पर बी, उसके बाद फिर बी और उसके बाद फिर ए जो है वो आएगा। तो ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, आप इसे सॉल्व कर लेना।
नेक्स्ट है in a certain code language, अगर आपको पता है किसी कोड में स्ट्रीमिंग को इस तरह लिखा जाता है तो आपको बताना है जो पीरियडिकल है उसको किस तरह लिखा जाएगा। तो पीरियडिकल को लिखा जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। मैं बता देता हूँ कैसे। तो जो स्ट्रीमिंग है दोस्तों इसको ए तक आपको तोड़ना है, जैसे जो स्ट्रीमिंग दिया हुआ है तो ए तक आप इसको तोड़ सकते हैं और बाकी जो यहाँ पर आपके सामने है तो यहाँ से शुरू करना है आपने ए से, एक अक्षर को छोड़ के उसके बाद लिखना है। तो ए के बाद एक अक्षर बी और उसके बाद आता है सी, तो सी यहाँ पर आ गया। उसके बाद ई है तो ई के बाद क्या आता है एफ को, और उसके बाद छोड़ के जी, तो यहाँ पर जी आ गया है। उसके बाद है आर, तो एस और टी, तो यहाँ पर टी आ गया है। उसके बाद है, उसके बाद क्या है दोस्तों, तो उसके बाद है टी है, उसके बाद आर, आपके बाद ए हो, ए हो गया, ई भी हो गया, आर हो गया, टी के बाद क्या आता है यू और बी, तो उसके बाद बी आ गया। और जो एस है दोस्तों तो एस के बाद क्या आ गया आपका, एस के बाद आ गया टी और यू, ए को छोड़ के तो यू। तो इस, इसी तरह दोस्तों जो आपके पीरियोडिकल दिखा हुआ है इसको आपने तोड़ना है। तो इसको किस तरह तोड़ा जाएगा दोस्तों, इसको तोड़ा जाएगा जैसे P E R I O, तो यहाँ पर जो सबसे पहले ओ के बाद तोड़ा जाएगा तो एम एन ओ पी और क्यू, तो यहाँ से स्टार्ट होता है क्यू से, बाकी सेम प्रोसेस इसमें फॉलो होगा। तो ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आलोक पूर्व दिशा में तीस मीटर चलता है, दाएं ओर मुड़कर चालीस मीटर चलता है, वे अपने प्रारंभिक बिंदु से किस दिशा में है। तो काफ़ी इजी है, वो किस कितना चलता है, पूर्व दिशा की ओर चलता है दोस्तों, कितना तीस मीटर चलता है। तो इस दिशा में चल के उसके बाद दोस्तों वह दाएं मुड़ जाता है, तो दाएं उसका इस तरफ हुआ, इसके बाद चलने फोर्टी मीटर चलता है। तो ये इसका मुख्य बिंदु है। यहाँ पर पूछा है कि उनका जो स्थान है वो कौन सा है, प्रारंभिक बिंदु से किस दिशा में है। तो ये आगे आपकी दक्षिण पूर्व, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, साउथ ईस्ट इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है एक कक्षा में पचास विद्यार्थी थे जिन्होंने मासिक सॉरी मानसिक दक्षता परीक्षा में भाग लिया। विद्यार्थियों में से छः आहर नहीं हुए, शेष में रोहित का स्थान अंत से चौदहवां था, तो इसका शीर्ष स्थान आपको बताना है। तो कुल थे दोस्तों पचास विद्यार्थी, जिसमें से जो छः हैं वो पास नहीं हो पाए, तो कितने रह गए रिमेनिंग, फोर्टी फोर रह गए। तो लास्ट से उसका रोहित का स्थान कितना था, चौदहवां, तो तीस, और उसके बाद दोस्तों टॉप से पूछा है तीस और प्लस एक हो जाएगा इकतीस, तो ऑप्शन इसका जो ए है वो सही हो जाएगा, इकतीसवां स्थान होगा रोहित का शीर्ष से। नेक्स्ट है the great bath was discovered in, तो विशाल स्नानागार कहाँ कहाँ प्राप्त हुआ था? जो सिंधु घाटी सभ्यता थी दोस्तों उसमें आप सभी को पता है एक विशाल स्नानागार प्राप्त हुआ था, वो हुआ था मोहनजोदड़ो से, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा मोहनजोदड़ो। और बात कर लेते हैं इस विशाल स्नानागार की, तो दोस्तों ये ग्यारह पॉइंट अठासी मीटर लंबा था, सात पॉइंट जीरो वन मीटर चौड़ा और टू पॉइंट फोर थ्री metre जो था ये गहरा था। और इसका प्रयोग जो है दोस्तों वो अनुष्ठानिक स्नान के लिए किया जाता था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Aryans at first settle in, Arya सर्वप्रथम निवासरत हुए तो कहाँ हुए दोस्तों? तो ये हुए थे पंजाब में। ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। वैसे आता है आर्य कहाँ आकर बसे थे, तो ये बसे थे सप्त सिंधु प्रदेश में, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा पंजाब। नेक्स्ट है, which of the following general of Alauddin Khilji conquered Deccan a number of times. Alauddin Khilji के निम्नलिखित में से किस सेनापति ने दक्कन को कई बार जीता? तो किसने जीता था दोस्तों? तो दक्कन का इसका प्रसिद्ध सेनापति था वो था मलिक काफूर। ऑप्शन सी सही हो जाएगा मलिक काफूर। तो मलिक काफूर ने दोस्तों दक्कन को कई बार जीता था। और उलुग खान और नुसरत खान जो थे दोस्तों यह मलिक काफूर से पहले इसके प्रसिद्ध सेनापति थे। जो गुजरात विजय थी दोस्तों उसमें ये दोनों प्रसिद्ध सेनापति थे। नेक्स्ट है, who was the founder of Vaishnava school. तो वैष्णवा स्कूल की स्थापना या फिर संस्थापक कौन थे? तो इसके संस्थापक जो थे दोस्तों वो थे रामानुज। ऑप्शन सी सही हो जाएगा रामानुज। और शंकराचार्य जो थे दोस्तों इनके द्वारा जो अद्वैतवाद है उसका दर्शन प्रतिपादित किया गया था, यानी कि अद्वैतवाद का दर्शन था दोस्तों उसके जो प्रतिपादक थे वो थे शंकराचार्य। और रामकृष्ण परमहंस दोस्तों आप सभी को पता है ये गुरु थे स्वामी विवेकानंद के। नेक्स्ट है, the dynasty that excelled itself as a naval power was that of the. आपको बताना है वह वंश जिसने नौसेना शक्ति में उत्कृष्टता प्राप्त की थी, तो वे था दोस्तों चोल डायनेस्टी, दक्षिण भारत का चोल जो राज्य था। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। तो इसमें जो प्रसिद्ध राजाओं का वर्णन है जिनके पास दोस्तों जो नौसेना शक्ति थी काफ़ी ज़्यादा थी, तो एक राजराज चोल और एक उनके पुत्र जो थे राजेंद्र चोल प्रथम, वो काफ़ी प्रसिद्ध थे, उनके पास काफ़ी पावर जो शक्तिशाली नौसेना हुआ करती थी। नेक्स्ट है, which was the biggest port during the Mughal period. तो मुगल काल के दौरान जो सबसे बड़ा बंदरगाह था वो था सूरत। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, सूरत इसका सही आंसर है वो जाएगा। नेक्स्ट है, who among the following was the leader of the moderates. तो आपको बताना है इनमें से कौन नरमपंथियों के नेता थे। तो नरमपंथियों के जो नेता थे दोस्तों वो थे ऑप्शन ए सही हो जाएगा गोपाल कृष्ण गोखले। आप सभी को पता है इन्होंने 1905 का जो भारतीय राष्ट्रीय अधिवेशन हुआ था बनारस में उसकी अध्यक्षता करी थी और यह महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु भी थे। नेक्स्ट है, the directive principle in the Indian constitution are drawn on the lines of the. तो भारतीय संविधान में जो नीति निर्देशक सिद्धांत है किसके संविधान से लिए गए हैं? तो ये लिए गए हैं आयरलैंड के संविधान से। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, आर्य संविधान। तो आप सभी को पता है दोस्तों, आप देख रहे होंगे हम कितने क्वेश्चन पेपर डिस्कस कर चुके हैं और हर बार क्वेश्चन जो है वो रिपीट होते हैं। अगर आप 50 से ज़्यादा क्वेश्चन पेपर को दोस्तों सॉल्व कर लोगे तो आपका जो पेपर है वो 50 से 60% तो प्रीवियस ईयर से ही सॉल्व हो जाएगा। नेक्स्ट है, who fixes the salaries and the allowance of the speaker of Lok Sabha. तो लोकसभा का जो अध्यक्ष होता है उसके वेतन और भत्ते कौन तय करता है? तो ये संसद के द्वारा तय कर जाता है, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, संसद। नेक्स्ट है, यदि किसी राष्ट्रपति की पद पर रहते हुए मृत्यु हो जाती है तो उपराष्ट्रपति अधिकतम कितनी अवधि के लिए राष्ट्रपति के रूप में कार्य कर सकता है? तो ये प्रश्न आपके लिए है, पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था दोस्तों, इसके बारे में आप जितना डिटेल में हो सके लिखिए और मैं आपके कमेंट को पिन कर दूंगा अगर इसका कमेंट जो है वो अच्छा लगा। नेक्स्ट है, Which is sorry which tax is not levied by any state government. तो इनमें से कौन किसी राज्य सरकार द्वारा नहीं लगाया जाता है? तो ये जो कस्टम ड्यूटी है दोस्तों, ऑप्शन डी सही हो जाएगा, कस्टम ड्यूटी। नेक्स्ट है the balance of payment comprises. तो आपको बताना है भुगतान शेष में क्या शामिल है। तो भुगतान शेष में दोस्तों official settlement account, a current account of goods and service, a capital amount of financial assets. तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ऑल ऑफ these इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है the bright heavenly body with a long luminous tail is called. लंबी दीप्त पूंछ के साथ चमकीला आकाशीय पिंड क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है दोस्तों धूमकेतु। ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, धूमकेतु। जो प्रसिद्ध धूमकेतु है हेले के हेले, आपने उसका नाम सुना होगा, हेले कॉमेट। ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा, धूमकेतु। The bright heavenly body with a long luminous tail is called a comet. Next है the tropical cyclone, hurricane and typhoon develop and mature. तो आपको बताना है उष्णकटिबंधीय चक्रवात, हरिकेन और जो टाइफून है ये विकसित और परिपक्व होते हैं कहाँ? ये होते हैं दोस्तों over the water bodies only. तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है molten rock below the surface of the earth is called. पृथ्वी के सतह के नीचे पिघली चट्टान जो है वो क्या कहलाती है दोस्तों? तो वो कहलाता है मैग्मा। तो ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, मैग्मा। नेक्स्ट है which climate region has the least temperature range. किस जलवायु क्षेत्र की न्यूनतम तापमान परास है? तो ये है दोस्तों जो भूमध्य रेखीय क्षेत्र है, इक्वेटोरियल रीजन है, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। वहाँ पर आपको लीस्ट टेम्परेचर रेंज है वो देखने को मिलेगी, मतलब वहाँ पर टेम्परेचर जो है दोस्तों ऑलमोस्ट सेम रहता है। नेक्स्ट है the multipurpose project irrigating the maximum area is. तो आपको बताना है अधिकतम क्षेत्र को सिंचित करने वाली बहुउद्देशीय परियोजना कौन सी है? ये परियोजना है दोस्तों भाखड़ा नंगल, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। और ये परियोजना कहाँ है दोस्तों? तो ये हिमाचल और पंजाब में है, यानी कि ऊना, ऊना डिस्ट्रिक्ट और आपका बिलासपुर और जो पंजाब का एरिया पड़ता है उससे, तो ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट है लंग्स आर सिचुएटेड इन. फेफड़े स्थित होते हैं तो कहाँ होते हैं? ये होते हैं दोस्तों थोरेकिक कैविटी में, यानी कि जो वक्षीय गुहा है, ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। लंग्स जो होते हैं वो कहाँ होते हैं? वक्षीय गुहा में। नेक्स्ट है mercury is generally used in thermometer because it has a. तो थर्मोमीटर में सामान्यतः पारे का उपयोग होता है क्योंकि दोस्तों इसका क्या होता है, तो इसकी जो हाई कंडक्टिविटी होती है, तो ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, उच्च चालकता। नेक्स्ट है antifreeze is a mixture of. प्रति हिम जो है वो किसका मिश्रण है? तो ये है दोस्तों इथाइल अल्कोहल और जल का। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ethyl alcohol and water. Next है अब जो है इंग्लिश सेक्शन शुरू हुई है। फर्स्ट है दोस्तों, आपको इसका एंटोनिम बताना है, जो रुथलेस वर्ड है इसका आपको एंटोनिम बताना है। तो रुथलेस का जो एंटोनिम हो जाएगा रुथलेस, तो ऑप्शन इसका डी जो है वो सही हो जाएगा, मर्सीफुल इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है करेक्टली स्पेल्ड आपको बताना है, एम्बेजल की आपको सही स्पेलिंग बतानी है, तो ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। एम्बेजल जो है वो इस तरह लिखा जाता है। इसका अर्थ क्या होता है दोस्तों? इसका अर्थ होता है बचाना। नेक्स्ट है baggage can be covered dash dash loss और एक्सीडेंट ड्यूरिंग ट्रैवल, तो ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा, baggage can be covered against loss और एक्सीडेंट ड्यूरिंग ट्रैवल। नेक्स्ट है meaning of the idiom to show the white feather, तो दोस्तों to show the white feather इस एटोन इस जो इडियम है इसका जो मीनिंग हो जाएगा वो हो जाएगा to show sign of cowardice, option A जो है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट है हिंदी में तो देवस्थान जो है आपको बताना है इसमें कौन सा समास है। तो देवस्थान जो है दोस्तों इसमें समास है तत्पुरुष समास, ऑप्शन ए सही हो जाएगा तत्पुरुष समास। नेक्स्ट है भक्ति में आपको प्रत्यय बताना है, तो भक्ति में जो प्रत्यय है वो है ती प्रत्यय, ऑप्शन डी सही हो जाएगा ती, भक्त से बना है भक्ति। सर्व का आपको पर्यायवाची शब्द बताना है, सर्व का जो पर्यायवाची हो जाएगा वो हो जाएगा अखिल, ऑप्शन सी सही हो जाएगा अखिल। नेक्स्ट है बाँह पकड़ना मुहावरे का आपको अर्थ बताना है, तो बाँह पकड़ना मुहावरे का अर्थ है दोस्तों आश्रय देना, ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा आश्रय देना। तो I hope दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी, उम्मीद है। तो आप वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thanks for watching, God bless you.